हाई गाईच वेलकॉम बैक टू माई चानल आज मैं फिर से लेके आगे हूँ आप सबके रिक्वेस्ट पे जो होने वाला है नवारी कस्ता साडी ड्रापिंग और भी एक इंट्रेस्टिंग बात है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ इसको मैं पेटी कोड के साथ ही वेर करी करना है उसके बाद कोई सभी साड़ी ले सकते हो मैंने यहां पर पार्ट शाड़ी लिया है आप चाहो तो यहां पर कॉटन का साड़ी यूज कर सकते हो जिसका दोनों साइट पे बडर होगा उसके बाद आपको क्या करना है उसको राइट हांड साइट से उसको पकड़के एक फूल राउंड घुमादना है जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ आपको विल्कुल उसी तरीके से करना है अगर आप सबने मुझे इंस्टाग्राम पर अभे तक फॉलो नहीं किया है तो जाएए जाके फॉलो कर लेजिए आपको लिंक डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगा और यूजर आइडिया आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो आप देख सकते हो मैं यहां तक कंप्लीट कर चुकी हूँ अगर आप मेरे चैनल में नए आये हैं आपको अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लिजिए पास में जो रेड कलर का आपको दिख रहा होगा सब्सक्राइब आप वहां पर कर चुकी हूँ इसको यह वाला जो साड़ी सबको पता है इसलिए में वीडियो को जादा लंबा नहीं कहना चाहती थी तो पल्लु को मैंने कंधे पर डाल दिया गुमा के लेप्ट साइड के कंधे इसके बाद नीचे हमें क्या करना है जो हम प्लेट्स डालते हैं साड़ी वक्त आपको बिल्कुल उससे परके से प्लेट्स डाल देना है तो अब देख सकते हो मैं प्लेट्स डाल चुकी हूँ इसके बाद इसको अंदर के तरफ में टक कर दूंगी इसके बद आपको पल्लू को निकालके हमें जो नीट अंड क्लीन प्लेट्स बनाते हैं आपको बिल्कुल उसी तरीके से यहां पे उसी तरीके से प्लेट्स बनाना है और प्लेट्स बनाके हमें कंधे पे एक पीन डाल देना है तो आप देख सकते हो मैं पीन डाल चुकी हूँ फिर हमें क्या करना है दोनों पेर को ओपन करके खड़ा हो जाना है और इसके बाद बिल्कुल सेंटर में से साड़ी को खीच के लेके पीछे के तक जाना है और यहां पे पेटिकोट को अंदर की तरफ हमें अपने हाथों से ही और साड़ी की बडर को पकड़के उसको अच्छी तरीके से जैसे वो बाहर की तरफ विजिवूल हो पाए आपको अपने हाथों से ही करना है और करने के बाद आपको पीछे के तरफ उसको टकिंग कर दना है जैसे मैं आपको दिखाऊंगी आपको बिल्कुल उसी तरीके से वीडियो में करना है तो यहां पर देख सकते हूं हमें बिल्कुल अच्छे तरीकिसे सेंटर में प्लेट्स को टकिन कर दिया है इसके बड़ पल्लु को सामने के तरफ घुमा के लेके आना है और यहां पर आप चाहो तो पीन का यूज़ कर सकते हो या फिर आप उसको कमर में अंदर के तरफ टक कर सकते हो तो यह है इसका फाइनल लूक यह वाला वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना क्यूंकि मुझे भी तो पता चले कि आपकी चॉइस क्या है और आप किस टाइप का किस टॉपिक पर वीडियो देखना पसंद करते हों तो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सबके साथ शेयर करना जो भी इस वले वीडियो को देखने में इंट्रेस्ट रखते हैं तो मैं मिलूंगे आपको निव वीडियो के साथ